फिर से एक छोटा सा प्रॉलम लेकि आया है, जो कि fundamental thinking और fundamental processes को strong करता है, इस चीज़ पर हम बात करने वाले हैं, I hope all of you understand 1-1 and on-to function, 1-1 on-to function का मतलब होता है, कि domain के हर element की एक unique image co-domain में होनी चाहिए, और co-domain का कोई भी element जो है, वो खाली नहीं देना चाहिए, यानि कि हम उस 1-1, exactly 1-1, उनके साथ napping कर पाएंगे, तो domain के element और co-domain के element जो है, वो पराबर होते हैं, अगर हमारा function 1-1 and on-to है, तो let's see, अब हम एक काम करते हैं, कि हमने क्या किया, एक function define किया, y is equal to x plus 1, y is equal to x plus 1 किया, और इसका domain हमने define किया, domain हमने define किया, इसका close interval 0 से 1, close interval, और इसका co-domain की बात करें है, range जिससे आप कहते हैं, co-domain हमने define किया, वो define किया, जूकि range के बराबर ही हमने किया, तक इसको 1-1 and on-to बना पाएं, वो हमने define किया, 1 से लेकर 2 तक, ठीक है, यह हमने define किया, दूसरी जगे हमने function define किया, y is equal to, y is equal to 4x, y is equal to 4x plus 1, let's say, 4x plus 1, और इसका domain हमने define किया, इसका domain हमने define किया, same, यहां से 0 से close interval, कोई ने छोड रहा हूं, 0 से 1, और इसका co-domain जो हमारे पास आया, co-domain हमारे पास हमने define किया, जो कि देंज के बराबर हो जाया, इसको define किया, 1, 2, 5, 1, 2, 5, ठीक है, अब आपको दिख रहा है कि y equal to x plus 1 में, x की किसी भी value के लिए 0 से 1 उठाएंगे, तो y की value 1 से 2 में uniquely defined होगी, इसका मतलब है कि यह 1, 1 and onto function है, इस domain और इस co-domain के लिए, इसका मतलब है number of elements 0 से 1 में उतने ही होने चाहिए, जितने 1 से 2 में होने चाहिए, उसने का वो तो obvious है, वो तो होते ही है, 0 से 1 में जितने number होंगे, close interval 1 से 2 में, उतना ही number होने वाले है, मेरे का बिलकुल से, यानि 0 से 1 में जो number है, वही 1 से 2 में है, यह बात clear है, पक्का, अब y equal to 4x plus 1 जा मैंने कहा, domain इसका 0 से 1 है, तो domain इसका भी 0 से 1 है, और आपको इसका पता, x की हर एक unique value के लिए 0 से 1 में, y की एक unique value मिलेगी, इसका मतलब है, यह भी 1, 1 and on 2 function है, इसका मतलब जितने element 0 से 1 में होने चाहिए, उतने ही element 1 से 5 में होने चाहिए, और जितने element 0 से 1 में है, उतने element 1 से 2 में तो हैं हमने proof कर दिया, और जितने element 0 से 1 में है, उतने element 1 से 5 में भी है, इसका मतलब है, 1 से 2 में और 1 से 5 में number of element same होने चाहिए, यानि 1 से 2 में, 1 से 2 में और 1 से 5 में number of element बराबर होने चाहिए, अगर one से two और one से five में number of element बराबर होगे तो one से five क्या चीज़ है one से two और two से five इसका मतलब है one से two में उतने element तो हैं है इतने one से two में हैं और इन दोनों में भी आपस से बराबर है तो इसका मतलब two से five में two से five में यानि कि अगर मैं two से five में बात करूँ तो इसमें कोई element नहीं होना चाहिए, क्योंकि भाई, हमने जब कहा कि यह बराबर है, तो 2 से 5 में कोई element नहीं होना चाहिए, इसका मतलब है 2 से 5 में कोई number exist ही नहीं करता, तो सोचिए गाइस को, क्योंकि infinities are very interesting phenomena to deal with, इसको general mathematical science से deal नहीं किया रह सकता, 3 प्लस 4 इकोल तो 7, यानि infinity प्लस infinity is not 2 infinity, infinity मैनेस infinity is not 0, s infinity by infinity is not always equal to 1, infinity into infinity की value infinity square है, क्या है मुझे नहीं पता, इन साही चीजों को deal करना बहुत different game होता है, I want कि आप इसका एक लॉजिकल आंसर लिख के बताई है, जो इद्व सटी का आंसर हो, वह की यही answer है, इसका यही reason है then I'll appreciate you definitely thank you very much